Hello friends, welcome to digital learning. <coughs> मैं हूं अरविंद चौधरी और आप देख रहे हैं JavaScript प्रोग्रामिंग सीरीज़। और पिछले सेशन में हमने देखा था get document dot get element by ID. आज हम बात करेंगे document dot get element by tag name. तो बेसिकली आज हम देखेंगे कि टैग नेम जो हमारी मेथड है उसका हम कैसे यूज़ करते हैं या कहाँ यूज़ करते हैं। बेसिकली इसका हम यूज़ ग्रुप ऑफ विजिट या ग्रुप ऑफ टैग के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। अब ये ग्रुप ऑफ टैग या तो पैराग्राफ भी हो सकता है या डिव हो सकता है। तो मल्टीपल डिव या मल्टीपल पैराग्राफ के लिए या मल्टीपल एंकर टैग के लिए हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो जितने भी टैग है हम उसके लिए यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं एक पैराग्राफ लिखूँगा, हेलो हाउ आर यू. तो बेसिकली ये हमने क्या किया, एक पैराग्राफ लिखा और मैं इसको वन टू थ्री, हम इसको फाइव टाइम लिखते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसके नीचे हम एक बटन ले लेते हैं। तो यहाँ पर हमने एक ले लिया बटन और बटन पे हमने टेक्स्ट लिखा क्लिक मी। देन इस बटन पे हम क्या करेंगे, एक फंक्शन सेट कर देंगे। तो हम यहाँ पर लेंगे ऑन क्लिक और इस फंक्शन का हम नाम लिखते हैं एफ वन। अब हम क्या करेंगे, इस बटन को इम्प्लीमेंट करेंगे। तो यहाँ पर हमने क्या किया, हम सॉरी इस फंक्शन को हम इम्प्लीमेंट करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक फंक्शन लिखा एफ वन और इस बटन में हमने क्या किया, अब हम इसके अंदर क्या करेंगे, हम यूज़ करेंगे document document dot getElementByTagName. Basically अभी तक हमने यूज़ किया था गेट एलिमेंट बाय आईडी मेथड का, आज हम यूज़ करेंगे गेट एलिमेंट बाय टैग नेम। तो यहाँ पर हम जो भी हम टैग, यहाँ पर जो भी हम टैग यूज़ कर रहे हैं सब, यहाँ पर फ़िलहाल हम पैराग्राफ टैग यूज़ कर रहे हैं। तो इसलिए हम क्या करेंगे, इस पैराग्राफ को यहाँ पर लिखेंगे। अगर यहाँ पर हम डिव यूज़ करते तो डिव देते, या फिर अगर हम एंकर टैग यूज़ करते तो यहाँ पर हम एंकर टैग। देन हम लेंगे एक वेरिएबल पैराग्राफ, यहाँ पर हमने लिया। अब जितनी भी पैराग्राफ है सब हम यहाँ पर आ, इस पैराग्राफ टैग बाय नेम के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। अब यहाँ पर लेंगे हम पैराग्राफ जीरो, ज़ीरो पर मैं ले लेता हूँ। और यहाँ पर हमारे पास एक कीवर्ड होता है स्टाइल, स्टाइल डॉट, और यहाँ पर हम ले लेते हैं फ़ॉन्ट साइज़। फ़ॉन्ट साइज़ मैं इसका ले लेता हूँ हंड्रेड, मैं लेता हूँ हंड्रेड पिक्सल। देन हम क्या करते हैं, इसको फंक्शन को चेक करके देखते हैं। तो मैं इसे सेव कर लेता हूँ और शायद ये वर्किंग में नहीं हो रहा। हम एक काम करते हैं, हम दूसरा लेते हैं। यहाँ पर हम इसका कलर चेंज करके देखते हैं, कलर, और यहाँ पर हम कलर लेते हैं रेड और हम इसको चेक करते हैं। ओके, हमारा कलर चेंज हो चुका है। थर्ड हम यहाँ पर आ, इसको बोल्ड करते हैं थर्ड पैराग्राफ को। तो इसके लिए हम लेंगे यहाँ पर फॉन्ट, यहाँ पर हम लेंगे, इसको चेंज करने के लिए हम लेंगे फॉन्ट वेट। यहाँ पर बेसिकली हमारे पास कीवर्ड होता है फॉन्ट वेट। वेट हम इसको करते हैं बोल्ड, और नेक्स्ट हम लेते हैं इसको, यहाँ पर लेते हैं टू एंड थ्री। थ्री को हम करते हैं, सॉरी यहाँ पर फोर्थ वाले को हम करते हैं, इसका हम क्या करते हैं, फॉन्ट स्टाइल चेंज करते हैं। तो यहाँ पर हम लेंगे फॉन्ट स्टाइल, फॉन्ट स्टाइल हम ले लेते हैं इटैलिक, इटैलिक। अब हम क्या करते हैं, इस बटन के थ्रू चेक करके देखते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर हमारा सेकंड रेड कलर हो चुका है, थर्ड बोल्ड हो चुका है, फोर्थ इटैलिक हो चुका है। अब हम क्या कर सकते हैं, यहाँ तो हमने बेसिकली सबको अलग-अलग लिया, हम एक साथ भी कर सकते हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक for loop लेंगे। देन यहाँ पर हम लेंगे variable i, variable i equals to zero. Then i कहाँ तक जाएगा हमारा, पैराग्राफ की लेंथ तक। तो यहाँ पर हम लेंगे dot length i plus plus. Then मैं करता हूँ सबके हम क्या कर सकते हैं, कलर चेंज करेंगे। तो यहाँ पर फ़िलहाल हम इसको कमेंट कर देते हैं।
और यहाँ पर हम देते आई, और हम क्या करते हैं इसको सेव करके देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने सभी का कलर चेंज कर लिया। इसी तरह हम क्या कर सकते हैं, सभी का हम टेक्स्ट स्टाइल चेंज कर सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर हम करते हैं इसको आई, तो यहाँ आप देख सकते हैं सारे बोल्ड हो चुके हैं। तो हम क्या कर सकते हैं, एक साथ सभी पैराग्राफ, जो भी जितने भी पैराग्राफ है उनकी प्रॉपर्टी चेंज कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। Thank you for watching this video.